आज का जो एक्सपेरिमेंट है वो वासपोर्स सर्जन दिखाएंगे हम लोग ठीक है वासपोर्स सर्जन यानि पौधे एक्स्ट्रा मात्रा में जो उनके पास पानी आ जाता है उसको क्या करते हैं भाफ बनाकर उड़ा देते हैं तो यह हम लोग ऐसे तो दिखाई नहीं दे प्रमीन के पास पौलिथीन है और प्रमीन यह हमारे पौधे में बाँढ़ेंगे चली प्रमीन लगाईए कि बांददीजिये तो पौलिथीन लग गए है ठीक हैह अब हम लोग क्या करेंगे लंच southwest के बाद हम लोग आएंगे तब तक देखेंगे कि कितना भाफ के रूप म इन्होंने पानी उड़ाया है ठीक जो पानी आएगा वो पॉलिथीन में रुखेगा ना चेक करेंगे कि आया है कि नहीं आया होता है ऐसा या नहीं होता है ठीक है तो चलिए सारे लोग अब ये सेट अप हो गया है पूरा ठीक चलिए लंज के लिए निकल लिए पानी दिख रहा है ना आपको जब हम लोग पॉलिथीन लगाए थे तो पॉलिथीन सूखी थी कि गीली थी एकडम सूखी थी ना तो अभी डेर सारा पानी दिख रहा है कहां से आया होगा पानी अंदर से बाहर से तो आया नहीं है बारिश तो ही नहीं है तो इसका मतलब यही पाने निकाला है सही है न तो पोदे ने जो एक्स्ट्रा पानी था उसको भाफ बनाकर निकाल दिया अब बाहर तो जा नहीं पाया इसलिए वो पॉललिफीन में आपको दिख रहा है समज 2003 ले जाता है तो पोधे जो पानी सोख ता है जड़े पानी सोकती है ठीक है वो पौधे के सारे भाग तक कोल ले जाता है तना ले जाता है तो तने से सब जगा गया पत्ती ने बोजन बनाया ठीक जितना ज़ादा पानी एक्स्ट्रा पानी जो था जो पौधे को जरूरत नहीं थी उस पानी को पौधे ने किया किया भाफ बना कर उड़ा दिया ठीक है समझ आया की नहीं समझ में आया तो दिख रहा है एकदम दिख रहा है एकदम समझ में आ गया सबको समझ में आया मज़ा आया ठीक अब पौधे पेचारे को और भी सास लेने का मौका दीजिए बाहर की हव चाहिए उसको धूब चाहिए इसलिए उसको खोल दीजिए नहीं तो पौधा खराब हो जाएगा